हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कक्षा दस की जीव विज्ञान का चैप्टर जीव जनन कैसे करते हैं के बारे पर वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की चर्चा करेंगे, जिनमें से पहला प्रश्न है, डीएनए में किसके हेतु सूचना निहित होती है? प्रोटीन संश्लेषण के लिए, प्रकाश संश्लेषण के लिए, ए और बी दोनों के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है प्रोटीन संश्लेषण के लिए। डीएनए क्या होता है? ये सूचनाओं का केंद्र होता है और इसका पूरा नाम डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड होता है। नेक्स्ट है, एक कोशिकीय जीवों में किसके द्वारा नए जीवों की उत्पत्ति होती है? तो इसका राइट आंसर है विखंडन के द्वारा। एक कोशिकीय जीवों में विखंडन के द्वारा नए जीवों की उत्पत्ति होती है। एक कोशिकीय जीव कौन से होते हैं? जैसे अमीबा है, पैरामीशियम है। ये निम्नलिखित में से कौन सा पुष्प उभयलिंगी है? तो इसका राइट आंसर है गुड़हल। गुड़हल उभयलिंगी होता है, मतलब इसमें नर और मादा दोनों भाग एक ही पुष्प पर पाए जाते हैं, जबकि पपीता, तरबूज ये एक लिंगी पुष्प होते हैं। किसी प्रजाति की समष्टि का संबंध किससे होता है? समष्टि माने क्या होता है? जनसंख्या होती है। तो किसी प्रजाति की समष्टि का संबंध किससे होता है? वृद्धि से, परिवर्तन से, जनन से या विकास से? तो इसका राइट आंसर है जनन से। मतलब एक समष्टि के जो होंगे वो जनन के द्वारा एक ही प्रकार की समष्टि को बनाएंगे। समष्टि मतलब जनसंख्या होता है, जैसे मनुष्य की जनसंख्या है तो ये जनन के द्वारा अपनी प्रजाति को बनाएंगे और एक जनसंख्या को निर्मित करेंगे। नेक्स्ट है, द्विविखंडन से जन्म होता है। द्विविखंडन से जन्म किसका होता है? अमीबा का, हाइड्रा का, प्लेनेरिया का या प्लाज्मोडियम का? तो अमीबा में द्विखंडन द्वारा जन्म होता है, मतलब अमीबा द्विखंडन के द्वारा कई कई नए नए अमीबा को बना देगा। यह अमीबा जो है यह एक कोशिकीय होता है। नेक्स्ट है, लीशमानिया में वंश वृद्धि किस विधि से होती है? तो लीशमानिया में द्विविखंडन से, कि पुनरुद्भवन से, कि मुकुलन से, कि कायिक जनन से? तो लीशमानिया में द्विविखंडन के द्वारा वंश वृद्धि होती है। ये लीशमानिया जो है यह प्रोटोजोआ संघ का प्राणी है। नेक्स्ट है, ब्रेड या डबल रोटी पर कौन से कवक का जाल पाया जाता है? तो ब्रेड या डबल रोटी पर राइजोपस नामक कवक कवक का कवक जाल पाया जाया करता है। नेक्स्ट है, जीव को संतान उत्पन्न करने के लिए क्या व्यय करना पड़ता है? तो जीव को संतान उत्पन्न करने के लिए ऊर्जा को व्यय करना पड़ता है। किशोरावस्था की अवधि को क्या कहते हैं? किशोरावस्था की अवधि को प्यूबर्टी कहते हैं।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन यौन संबंधी रोग है? मतलब जो यौन मतलब जनन संबंधी कौन सा रोग है? जो कि एड्स है, कि गोनोरिया है, कि सिफिलिस है, कि ये सभी है। तो यौन संबंधी रोग ये सभी होते हैं। एड्स भी है, गोनोरिया भी है, सिफिलिस भी है। इनमें से जो एड्स है विषाणु जनित रोग है और गोनोरिया तथा सिफिलिस ये जीवाणु जनित रोग होते हैं। अंडाशय से अंडा छोड़ने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो अंडाशय से अंडा छोड़ने की प्रक्रिया को अंडोत्सर्ग कहते हैं। नेक्स्ट है, स्त्रियों में निषेचन कहाँ पर होता है? तो स्त्रियों में निषेचन डिंब वाहिनी में होता है, जिसे हम अंडवाहिनी या फिर फैलोपियन ट्यूब भी कहते हैं। फैलोपियन ट्यूब भी इसको बोलते हैं, फैलोपियन नलिका। नेक्स्ट है, नर जननांग क्या है? तो नर जननांग हम वृषण को बोलते हैं। नेक्स्ट, मुकुलन से वृद्धि करता है हाइड्रा, प्लाज्मोडियम, अमीबा या युगलिना। तो मुकुलन से जो वृद्धि करता है वो हाइड्रा होता है, इसको हम कलिकोत्पादन भी कहते हैं मुकुलन को। नेक्स्ट है, स्त्री में किस आयु में अंडाशय तथा गर्भाशय में होने वाली चक्रीय प्रक्रियाएं बंद हो जाती हैं? तो 50 वर्ष की आयु पर अंडाशय तथा गर्भाशय में होने वाली चक्रीय प्रक्रियाएं बंद हो जाती हैं। नेक्स्ट है, हाइड्रा जैसे कुछ प्राणी पुनर्जनन की क्षमता वाली कोशिकाओं का उपयोग किसके लिए करते हैं? तो ये मुकुलन के लिए करते हैं। नेक्स्ट है, कायिक जनन पौधों के निम्न भागों से हो सकता है। तो पुष्प को छोड़ करके जितने भी भाग होते हैं सबसे कायिक जनन हो सकता है। तो यहाँ पर फूल वाले विकल्प हम हटा देंगे, मतलब शाखा से, जड़ से और पत्ती से कायिक जनन हो सकता है। पराग कोश में होते हैं, तो पराग कोश में बाह्य दल होते हैं कि अंडाशय होता है कि अंडप होता है कि परागकण होता है? तो पराग कोश में परागकण मिला करते हैं। कौन से भाग में कॉपर टी रखी जाती है? तो गर्भाशय में कॉपर टी को रखा जाता है। ऋतुस्राव की अवधि के कितन, अवधि कितने दिनों की हो सकती है? तो ऋतुस्राव की अवधि तीन दो, दो दिन से लगभग पाँच छः दिन तक, तो दो से छः दिन तक ये इसका राइट आंसर है। कौन सा हार्मोन लड़कों में यौवनावस्था के लक्षणों को नियंत्रित करता है? तो इसका राइट आंसर है टेस्टोस्टेरॉन। इसे हम पुरुष विकास हार्मोन भी कहते हैं, पुरुष विकास हार्मोन भी बोलते हैं इसको।
पुरुषों में जो दाढ़ी और मूछें होती हैं वह टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन्स के बदौलत ही हैं। गुड़हल, सरसों आदि हैं उभयलिंगी, एकलिंगी, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो गुड़हल और सरसों ये उभयलिंगी होते हैं क्योंकि इनके पुष्प पर नर और मादा जननांग एक साथ पाए जाते हैं। कीट परागण इनमें से किसमें होता है? तो कीट परागण इनमें से मक्का में होता है कि वेलिसनारिया में होता है कि साल्विया में होता है, इनमें से कोई नहीं। कीट परागण साल्विया में होता है। आलू में कायिक जनन होता है जड़ से, वायवीय तने से, भूमिगत तने से या पत्ती से। तो आलू में कायिक जनन भूमिगत तने से होता है। निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदल जाता है? तो निषेचन के बाद पुष्प का अंडाशय वाला भाग ये फल में बदल जाता है। नेक्स्ट है, पराग कण का जनन केंद्रक नर युग्मक बनाता है कितने? चार, दो, तीन, एक। तो दो नर युग्मक को बनाता है परागकण का जनन केंद्रक। नेक्स्ट है, एक पुष्प के स्त्री केसर के मध्य भाग को क्या कहते हैं? एक पुष्प के स्त्री केसर के मध्य भाग को हम वर्तिका कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से, निम्न में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो अंडाशय ये मादा जनन तंत्र का भाग है, गर्भाशय ये भी मादा जनन तंत्र का भाग है, शुक्रवाहिका ये नर जनन तंत्र का भाग होता है और डिंबवाहिनी ये भी मादा जनन तंत्र का भाग है।